मंगलवार को रियो ओलंपिक में भारतीय टीम को सफलता मिली है। पुरुष हॉकी टीम ने अर्जेंटीना को दो एक से हराया है। दत्तू भोकनाल सेमीफाइनल में हार गए हैं। वहीं हिना सिद्धू ने शूटिंग में पाँच सौ छिहत्तर अंक प्राप्त किए हैं और अतनु दास ने भी जीत हासिल की है। शूटिंग में प्रकाश ननजप्पा और जीतू राय पचास मीटर पिस्टल के क्वालिफिकेशन में आज साढ़े पाँच बजे मैदान में उतरेंगे, जिसका फाइनल भी आज रात साढ़े आठ बजे होगा। सभी को उम्मीद है कि जीतू राय अपनी शानदार फॉर्म को जारी रखते हुए मेडल अपने नाम करेंगे। चालीस साल के प्रकाश ननजप्पा के लिए पहला मौका होगा जब वो ओलंपिक में हिस्सा लेंगे। प्रकाश को साल दो हज़ार तेरह में चेहरे पर लकवा मार गया था, लेकिन उन्होंने वापसी करते हुए दो हज़ार चौदह कॉमनवेल्थ गेम्स में सिल्वर मेडल जीता। तीरंदाजी में आज महिलाओं की व्यक्तिगत स्पर्धा में बोम्बायला देवी ऑस्ट्रिया की लॉरेंस Baldauff के खिलाफ उतरेंगी, जिनका अब तक का स्कोर छह सौ अड़तीस है। मैच शाम छह बजकर नौ मिनट पर शुरू होगा। जूडो के पुरुषों की नब्बे किलोग्राम में अवतार सिंह पोपोइले मोसेंजा रिफ्यूजी ओलंपिक एथलीट के खिलाफ होंगे, जो शाम सवा सात पर होगा। अवतार ने फरवरी में शिलोंग में दक्षिण एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक और दो हज़ार ग्यारह में एशियाई जूनियर जूडो चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था। हॉकी में आज शाम साढ़े सात बजे महिलाओं के टूर्नामेंट ग्रुप बी के भारत और ऑस्ट्रेलिया एक दूसरे के खिलाफ होंगे। वहीं तीसरे दिन सोमवार को भारतीय महिला हॉकी टीम ब्रिटेन से तीन जीरो से हार गई थी और उनका पहला मैच जापान से था, जो उन्होंने दो दो से ड्रॉ कराया था। अब तक महिला हॉकी टीम के पास एक ड्रॉ और एक हार है। मुक्केबाजी में आज रात बत्तीस के दौर में भारत के मनोज कुमार और लिथुआनिया के एलावास पेट्रास कशी आमने सामने होंगे। मनोज कुमार ने नई दिल्ली में हुए दो हज़ार दस राष्ट्रमंडल खेलों में मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। तो आज के मुकाबलों में बस इतना ही। आगे और भी रियो ओलंपिक की खबरों के लिए देखते रहिए DB Live.